नमस्कार, मैं हूं पल्लवी सिंह और आप देख रहे हैं Aaryaa News. रुक करेंगे खबरों की ओर। तेल की कीमतों पर महंगाई अब आसमान छू रही है। पेट्रोल डीजल के भाव में लगातार हो रहे बढ़ोतरी का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। इस दौरान तेल विपणन कंपनियों ने आज लगातार चौथे दिन पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ा दिए हैं और साथ ही डीजल की कीमतों में लगातार चौथे दिन 35 पैसे प्रति लीटर की वृद्धि के बाद अब देश भर में पेट्रोल और डीजल के दाम अब तक के उच्चतम स्तर पर पहुंच गए हैं। एक्सपर्ट्स का मानना है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चा तेल का भाव 90 डॉलर प्रति बैरल तक पहुंच सकता है। ऐसे में भारतीय पेट्रोल और भारतीय बाजार में पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों में अभी राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। पेट्रोलियम विपणन कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अनुसार दिल्ली में पेट्रोल की कीमत रिकॉर्ड की गई है एक सौ सात रुपये चौबीस पैसे प्रति लीटर और मुंबई में एक सौ तेरह रुपये बारह पैसे प्रति लीटर की गई। इस दौरान आपको बता दें कि देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में डीजल अब एक सौ चार रुपये प्रति लीटर मिल रहा है, जबकि राष्ट्रीय दिल्ली में डीजल की कीमत पचानवे रुपए सतानवे पैसे प्रति लीटर हो गई है। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश का अंतिम जिला बालाघाट है, जो कि छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की सीमा से सटा है और वहां पर पेट्रोल की दरों ने एक नया रिकॉर्ड बनाया। बालाघाट में पेट्रोल का मूल्य एक सौ अट्ठारह रुपए पच्चीस पैसे प्रति लीटर हो गया है, जबकि डीजल के लिए एक सौ सात रुपए छियालीस पैसे प्रति लीटर चुकाने पड़ रहे हैं। इस दौरान पेट्रोल डीजल की कीमतों में लगती आग से जनता परेशान है। और जम्मू कश्मीर में आम नागरिकों पर बढ़ती आतंकी घटनाओं के बीच केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का तीन दिवसीय दौरा शनिवार से शुरू होने जा रहा है। शाह के दौरे से पहले जम्मू कश्मीर में सुरक्षा व्यवस्था को बढ़ा दिया गया है। साथ ही श्रीनगर में पैरामिलिट्री के अतिरिक्त जवानों की तैनाती भी कर दी गई है। इस दौरान पूरे केंद्र शासित प्रदेश में सीआरपीएफ की पंद्रह और कंपनियों को तैनात कर दिया गया। और इस दौरान आपको बता दें कि दरअसल जम्मू कश्मीर में इस महीने आतंकी वारदातों में इजाफा देखने को मिला है। हालांकि सेना भी आतंकियों को मुंहतोड़ जवाब दे रही है और मौत के घाट उतार रही है। शाह अपने दौरे में कई सुरक्षा अधिकारियों के साथ अहम बैठक करेंगे और वहीं जम्मू कश्मीर की सुरक्षा की समीक्षा भी की जाएगी। सूत्रों के अनुसार अमित शाह पहले इंटरनेशनल फ्लाइट जो कि श्रीनगर से शारजाह की शारजाह की है, वहां पर उसका भी उद्घाटन करेंगे और श्रीनगर और यूएई को जोड़ने वाली बहुपरीक्षित सीधी उड़ान के बारे में भी नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पिछले महीने ही अपनी कश्मीर यात्रा के दौरान घोषणा की थी कि वहीं जम्मू कश्मीर पहुंचने के बाद अमित शाह राजभवन जाएंगे, जहां वो सभी सुरक्षा और खुफिया प्रमुखों की उपस्थिति में उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता करेंगे। बताते चलें कि यूनिफाइड कमांड मीट में भाग लेने वालों में IB chief Arvind Kumar, DGP CRPF और एनआईए कुलदीप सिंह, डीजीपी एनएसजी और CISF MA Ganpati, DGP BSF Pankaj Singh और DGP Jammu Kashmir police Dilbag Singh, army commander और तीन शीर्ष कॉर्प कमांडर प्रतिभागी भी शामिल होंगे। इसके अलावा आईजी कश्मीर और आईजी जम्मू दोनों भी मौजूद रहेंगे।
और किठौर कस्बे में गांधी मेमोरियल इंटर कॉलेज के सामने आज एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी की सभा का आयोजन किया गया है। तो वहीं आपको बता दें, इस सभा के लिए शुक्रवार की देर रात तक तैयारियां चलती रहीं। साथ ही शुक्रवार को पार्टी के दर्जन कार्यकर्ता सभा स्थल पर पंडाल लगवाने में जुटे नजर आए। इसी क्रम में नगर पंचायत ने सभा स्थल के आसपास सफाई भी करवाई और इस दौरान सभा में क्षेत्र के अलावा अन्य जिलों से भी समर्थक आने की संभावना बनी हुई है। आपको बता दें कि किठौर विधानसभा क्षेत्र में एआईएमआईएम की ये पहली सभा बताई जा रही है। इस दौरान किठौर विधानसभा जो क्षेत्र है वो राजनीति का गढ़ माना जाता है और यहाँ पर बसपा नेता मुनकाद अली और सपा नेता शाहिद मंजूर का भी पैतृक गांव है। दोनों नेताओं ने यहीं से अपनी राजनीति की शुरुआत की थी और दोनों की ही मुस्लिम समाज में अपनी अपनी पकड़ है। सूत्रों के अनुसार मुस्लिम मतदाताओं को लुभाने के लिए किठौर में ओवैसी की इस सभा का आयोजन किया जा रहा है, जिसका जिम्मा पार्टी की किठौर विधानसभा अध्यक्ष गांव रघौती निवासी असजद हयाती और मेरठ के फहीम एडवोकेट तथा हाजी नौशाद को सौंपा गया है। सभा को सफल बनाने के लिए पार्टी पदाधिकारी क्षेत्र में जनसंपर्क कर लोगों से पहुंचने की अपील कर रहे हैं।